कूदे जो पीएससी मा होगे बाबा। दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन, अरे काबर ले थसरे टेंशन, जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज जो हमारा टॉपिक होगा वो संतुलित आहार होगा। पिछली कक्षा में हम विटामिन्स को बहुत अच्छे से समझे थे, जो भी प्रमुख पोषक तत्व थे उन सभी को हम देखे थे। आज हम संतुलित आहार पर प्रकाश डालेंगे। क्या होता है संतुलित आहार? बैलेंस डाइट नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, ऐसा आहार जो क्या हो, संतुलित मात्रा में हो या एक निश्चित मात्रा में हो, ना कि प्रोटीन ज्यादा हो तो कार्बोहाइड्रेट कम हो, ना वसा ज्यादा हो तो आपके विटामिन कम हो। मतलब संतुलित आहार में क्या होता है, आपके हर जो पोषक तत्व होते हैं, सारे पोषक तत्व क्या होते हैं, एक निश्चित मात्रा में होते हैं। और किसी भी व्यक्ति के लिए संतुलित आहार लेना बहुत ज़्यादा आवश्यक होता है, क्योंकि हमें पता होना चाहिए कि कौन सा आहार कितनी मात्रा में कब और कैसे लेना चाहिए। तो ये हमारा क्या होता है, संतुलित आहार होता है। संतुलित आहार, बैलेंस डाइट की हम बात करें तो बैलेंस डाइट हमें बताता है कि हमें कौन से पोषक तत्वों को कितनी मात्रा में लेना चाहिए। तो ये क्या हो गई, हमारे संतुलित आहार की बातें हो गई। संतुलित आहार में आपके सभी प्रकार के पोषक तत्व क्या होंगे, शामिल होंगे। चलिए बात करते हैं पॉइंट्स पर। तो संतुलित आहार की परिभाषा की हम बात करें सिंपली, तो संतुलित आहार अर्थात ऐसा आहार जिसमें निश्चित मात्रा और अनुपात में विभिन्न प्रकार के पोषक तत्व क्या हो, शामिल हो। तो ये क्या है, आपका संतुलित आहार है। अगला पॉइंट्स देखेंगे, संतुलित आहार यह सुनिश्चित करता है कि शरीर की जरूरतों के लिए पर्याप्त पोषण हो, जिससे हम स्वस्थ रह सके। संतुलित आहार ही हमें क्या करता है, ये चीजें स्पष्ट करता है। अगला पॉइंट देखेंगे, संतुलित आहार में कार्बोहाइड्रेट। अगर हम संतुलित आहार कर रहे हैं तो उसमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा कितनी होनी चाहिए, प्रोटीन की मात्रा कितनी होनी चाहिए और वसा की मात्रा कितनी होनी चाहिए, इवन आपके विटामिन्स की मात्रा भी कितनी होनी चाहिए, ये हमें क्या बताता है, संतुलित आहार बताता है। तो कार्बोहाइड्रेट की हम बात करें तो कार्बोहाइड्रेट कितना होना चाहिए, कार्बोहाइड्रेट आपका होना चाहिए 60 से सत्तर प्रतिशत, सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट आपका क्या होना चाहिए, कार्बोहाइड्रेट होना चाहिए, ठीक है। प्रोटीन की हम बात करें तो ये टेन टू ट्वेल्व परसेंट होना चाहिए, ठीक है, इतनी कैलोरी होनी चाहिए। साथ ही अगर वसा की हम बात करें तो ये ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव, बीस से पच्चीस प्रतिशत कैलोरी होनी चाहिए। तो ये हमारा क्या सुनिश्चित करता है, ये हमारा सुनिश्चित करता है हमारे संतुलित आहार को। संतुलित आहार प्रत्येक व्यक्ति की आयु, स्वास्थ्य और कार्य के अनुसार ही निर्धारित होता है। ऐसा नहीं है कि छोटे बच्चे को जितना आहार दिया जा रहा है उतना ही बड़े बच्चे को दिया जाए। ये हो सकता है कि आपके बुजुर्ग व्यक्ति का आहार कम हो या किसी युवा व्यक्ति की आहार ज्यादा हो। तो उम्र और आपका जो एज होगा, उम्र एज एक ही है, उम्र और आपकी जो कार्य प्रणाली है, आपका जो भी कह सकते हैं हम लोग स्टेज है, उसके आधार पर, इवन स्वास्थ्य के आधार पर, अगर कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा बीमार है, उसे हम बहुत ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट या वसा लेने के लिए तो नहीं कह सकते ना, उस समय हम उसे क्या कहेंगे, एक सिंपल भोजन, एकदम हल्का भोजन करने के लिए कहेंगे। तो स्वास्थ्य, कार्य प्रणाली और उम्र के आधार पर भी क्या होता है, हमारा संतुलित आहार निश्चित होता है। सभी के लिए संतुलित आहार क्या नहीं हो सकता, सेम नहीं हो सकता। चलिए अब बात करते हैं मिड डे मील योजना की। क्या है मिड डे मील योजना? तो मिड डे मील योजना इसलिए लाया गया है ताकि जो बच्चे कम से कम उन्हें क्या मिल सके, एक समय का भोजन मिल सके। तो मिड डे मील योजना आप सभी जानते होंगे, हम लोग भी मध्याह्न भोजन में जब कभी पढ़ा करते थे, छोटे बच्चे थे, तो मध्याह्न भोजन में भी हमें इस प्रकार का भोजन दिया जाता था। दोपहर के समय हमें अक्सर मिलता था, जिसमें हम दाल चावल अचार पापड़ खाते थे। तो ये क्या करता है, मिड डे मील योजना की अगर हम बात करें तो इसका फुल फॉर्म क्या है आपका, मिड डे मील स्कीम है। इसे हम M D S, M D M S योजना भी कहते हैं शॉर्ट में, साथ में आपको ये हिंदी भी आ गया है। चलिए, तो मिड डे मील योजना M D S mid day meal scheme होता है। ये क्या होता है, आपके एक स्कूल फीडिंग प्रोग्राम में होता है, ठीक है। अगर हम इसकी शुरुआत की बात करें, ये क्या है आपका स्कूल फीडिंग प्रोग्राम है, जो कब प्रारंभ किया गया था, तो याद रखिएगा मद्रास निगम द्वारा सन 1925 में। डेट आपको याद रखना है, सन 1925 में प्रारंभ किया गया था, क्योंकि ऑलरेडी इससे सवाल बन चुके हैं। पॉइंट्स को बहुत ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि आपके सवाल ऐसे ही बनते जाएंगे, आप टॉपिक करते जाएंगे और सवाल यहीं से बनेंगे। क्योंकि मैं आपसे हर दिन बार-बार यही कहती हूँ कि CTET का जो लेवल है वो बढ़ चुका है। आप पिछले बार का CTET का एग्जाम देखेंगे तो उसमें आपका पेडागॉजी ज़्यादा कर दिया था, कुछ कुछ चीज़ें हमें लगती है कि आउट ऑफ सिलेबस आ गया है, ऐसा नहीं है, आउट ऑफ सिलेबस नहीं आता है। वो आपको एक सिलेबस दे देते हैं, उसी सिलेबस से वो घुमा घुमा कर सवालों को करते हैं। तो हमें इसी चीज़ को क्या करना है, मेंटेन करना है।
मिड डे मील स्कीम की हम बात करें तो ये क्या है, एक सुविचारित कार्यक्रम है जिसका उद्देश्य क्या है, वंचित बच्चों को प्रतिदिन कब दोपहर का भोजन कम से कम एक पोषण की दृष्टि से पर्याप्त उपलब्ध कराया जा सके। मतलब कम से कम हम कोशिश क्या कर रहे हैं कि कम से कम उन्हें दोपहर का भोजन प्राप्त हो जाए। तो ये हमारा क्या है, उद्देश्य है। मिड डे मील योजना भी याद रखिएगा। चलिए अब हम बात करेंगे प्रतिदिन औसत कैलोरी की आवश्यकता किसके हिसाब से, आपकी उम्र के हिसाब से बांटा गया है कि किस उम्र के व्यक्ति को कितनी कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता होगी। समझने का प्रयास करेंगे। आयु वर्ग एक तरफ लिखा है और आपका कैलोरी प्रतिदिन, ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। अगर हम बात करें 10 से 12 उम्र के जो होंगे उनको कितनी जरूरत पड़ेगी, तो इन्हें पड़ेगी 2000 कैलोरी की आवश्यकता होगी। साथ ही आपके जो 12 से 14 वर्ष के लोग होंगे उन्हें कितनी कैलोरी की आवश्यकता होगी, तो 2200। 14 से 16 ईयर के जो होंगे उन्हें 2600, 15 से 18 जो होंगे उन्हें आपका 3000। साथ ही जो वयस्क होंगे, वयस्क में कौन होंगे, जो आपके 18 प्लस होंगे, उन्हें कितनी कैलोरी की आवश्यकता पड़ेगी, तो उन्हें पड़ेगी 2500 से 4000। यहाँ पर सबसे ज्यादा जो उम्र के हिसाब से कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता हो रही है वो किस उम्र के वर्ग के हो रही है, तो ये हो रही है आपके वयस्क लोगों को। वयस्क लोगों को सबसे ज्यादा क्या हो रही है, कैलोरी ऊर्जा देखने को मिल रही है प्रतिदिन। अगर हम बात करें वयस्क के बाद अगर कोई है तो 15 से जो 18 वर्ष के होंगे ना, जो किशोरावस्था के बाद की अवस्था, अवस्था शुरू होती है, जिसे हम क्या कहते हैं, युवा अवस्था कहते हैं। आप सभी ने पढ़ा होगा बाल विकास, जो हम सब्जेक्ट सीडीपी कर रहे हैं उसमें हम विकास की अवस्थाओं में देखे थे कि 15 से जो 18 वर्ष होता है उसमें बच्चा क्या होता है, किशोरावस्था को पार करते हुए युवावस्था में प्रवेश करता है। हमने ये भी देखा था कि किशोरावस्था क्या होता है, आपका तनाव और तूफान की अवस्था होती है, क्योंकि इसमें हमारे बॉडी में कई तरह के चेंजेस देखने को मिलते हैं। चलिए ये तो हमारे सीडीपी की बात हो गई, हम तो ईवीएस देख रहे हैं। अगर हम ईवीएस में देख रहे थे क्या वयस्क, तो वयस्क में कितनी कैलोरी की आवश्यकता होती है प्रतिदिन, 2500 से 4000। साथ ही जो व्यक्ति क्या हो जाते हैं, बुजुर्ग हो जाते हैं, ओल्ड हो जाते हैं, उन्हें मात्र 2300 कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। लगभग जब बच्चे क्या होते हैं, बाल्यावस्था में होते हैं, तो बाल्यावस्था के बच्चे और वृद्धावस्था, इनको सेम ही ऊर्जा की क्या होती है, आवश्यकता होती है। आगे बढ़ेंगे, भोजन पकाने की अलग-अलग विधियां। देखिए जब आप भोजन वाला टॉपिक पढ़ रहे थे ना, अभी आगे पढ़ेंगे आप लोग, तो उसमें क्या होता है, आपके भोजन की कई प्रकार की विधियां होती है। आपने देखा होगा कि हम भोजन को क्या करते हैं, उबालते भी हैं, ये विधियां हैं, उबाल कर खाते हैं, कभी-कभी हम उन्हें तलते हैं, कभी-कभी हम उन्हें भूनते हैं, साथ ही हम क्या करते हैं, साथ ही सेकते हैं। किसे सेकते हैं, हमने देखा था कि हम रोटी को सेकते हैं, ये एग्जाम्पल आप देख सकते हैं सेकने की विधियों में। तल क्या सकते हैं आप लोग, कभी आप लोग आलू तल लेते हो, कभी चिप्स तल लेते हो, या कुछ भी आप तल सकते हो, ठीक है। तो ये तलने की विधि हो गई आपकी।
भून कर आप भुट्टा भून भून लेते हो, आलू कभी कभी हम लोग अंगारे में भून लेते हैं, तो ये भी क्या है, भूनकर विधि हो गई, ठीक है। जैसे मान लीजिए आलू और आपका भुट्टा, भुट्टा मान सकते हैं, ठीक है। और उबाल कर आप कई चीजें उबाल सकते हैं, जैसे आप अंडा उबाल लेते हैं, ठीक है, तो ये भी क्या हो गई, आपकी विधि हो गई। तो ये हमारे भोजन की अलग-अलग विधियां हैं जिनके माध्यम से हम क्या करते हैं, भोजन को ग्रहण करते हैं, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। अच्छा, भोजन से याद आया, पहले ऐसा हुआ करता था कि आ, हम लोग कच्चा भोजन खा जाते थे। ऐसा क्यों होता था? क्योंकि हम पहले आदि मानव थे और हमारे जो शरीर का जो पार्ट था वो विकसित नहीं हो पाया था, ठीक है। और हमारा शरीर उस टाइम ऐसे, हम जिस वातावरण में रहते हैं उस वातावरण में खुद को ढाल लेते हैं। तो पहले हम क्या करते थे, शिकार करते थे, तो हम लोग कंद मूल वगैरह खाते थे और कच्चे भोजन भी कर लेते थे। लेकिन अब हमारी जो पाचन शक्ति है उसमें इतनी क्षमता नहीं है कि वो कच्चा भोजन क्या करे, पचा सके। तो अगले जो टॉपिक होगा उसमें मैं आप लोगों को और ज्यादा डिटेल में बताऊंगी। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है। अब देखिए विटामिन्स की हम बात करें तो मैंने पिछली कक्षा में आपको बहुत अच्छे से बताया था विटामिन्स के बारे में, साथ ही इसके रासायनिक नाम के बारे में। चलिए इन्हें क्या करना है, सुमेलित नहीं है, हमें जो मैच नहीं है वही हमारा आंसर होगा, ये हमें बताना है, ठीक है। सबसे पहले हम बात करें विटामिन ए, तो आप सभी जानते होंगे कि विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है। तो हमने पिछली कक्षा में पढ़ा था कि विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है आपका, रेटिनॉल है। क्या रेटिनॉल हमारा सही है? चलिए एक बार चेक करते हैं। तो हम देखेंगे ये रहा आपका विटामिन ए और इसका रासायनिक नाम रहा रेटिनॉल, ठीक है। याद रखिएगा विटामिन्स, विटामिन्स के रासायनिक नाम, साथ ही इसकी कमी से होने वाले रोग को भी आपको ध्यान रखना है। दूसरा है आपका बी ट्वेल्व। बी ट्वेल्व में लिखा है थायमीन। क्या बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम थायमीन है? चलिए एक बार हम चेक करते हैं। ये रासायनिक नाम आपको याद रखना है। ये रहा आपका विटामिन ट्वेल्व। विटामिन ट्वेल्व का रासायनिक नाम लिखा है साइनकोबालामिन। याद रखिएगा साइनकोबालामिन। और यहाँ पास क्या लिखा है आपका, और यहाँ पास लिखा है थायमीन। तो ये क्या हो गया आपका, बी ट्वेल्व गलत हो गया। और हमसे क्या पूछ रहे हैं, नहीं पूछ रहे हैं। फिर भी हम आगे का देंगे, देखेंगे डी का रासायनिक नाम क्या पूछा है, तो कैल्सीफेरॉल दिया है। क्या ये सही है, ये भी हम चेक करेंगे। ये रहा आपका विटामिन डी, यहाँ पर बिल्कुल सही लिखा है, कैल्सीफेरॉल लिखा है, तो ये हमारा क्या है, बिल्कुल सही है। ई का वैज्ञानिक नाम क्या लिखा है, टोकोफेरॉल। तो क्या सही है टेकोफे-, टोकोफेरॉल? तो यहाँ पास लिखा है बिल्कुल टोको जो फेरॉल है आपका, ये हमारा रासायनिक नाम है किसका, विटामिन ई का। इसकी कमी से क्या होती है, प्रजनन जो क्षमता होती है ना उसमें कमी आती है, उसमें दिक्कत आती है। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा आपका बी ट्वेल्व। तो इसी तरह से सवाल आपके बनेंगे, उसको घुमा घुमा के एग्जामिनर आपसे पूछेगा।
तो ये सब आपको याद रखना है, रासायनिक नाम और इससे होने वाली बीमारी, इसकी कमी से होने वाली बीमारी। अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए खाद्य पदार्थों के किस समुच्चय में लौह तत्व प्रचुर मात्रा में होता है? हमने पढ़ा था कि जो लौह तत्व होता है वो ज्यादातर हम किसमें देखते हैं? आंवला, गुड़ और आपके पालक में देखते हैं। पिछली कक्षा में ही हमने पढ़ा था। अब इसका आंसर हमें लगाना है। नीचे दिए गए खाद्य पदार्थों के किस समुच्चय में लौह प्रचुर मात्रा में होता है? आंवला, पालक, गुड़, बिल्कुल सही है, ये तीनों में होता है। आगे बढ़ेंगे, आंवला सही है, पालक सही है, आलू यहाँ पर नहीं है, तो ये ऑप्शन भी हमारा क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। आंवला आपका सही है, आलू नहीं होगा, टमाटर भी नहीं होगा, इसलिए ये ऑप्शन भी क्या हो गया? गलत हो गया। बंद गोभी, भिंडी, बस गुड़ यहाँ पर सही है, तो ये क्या हो गया आपका? गलत हो गया। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंवला, पालक, गुड़। इसमें प्रचुर मात्रा में बोल रहे तो प्रचुर मात्रा हमें किसमें देखने को मिलता है? आंवला, पालक और गुड़ में देखने को मिलता है। ये आप इमेज के थ्रू देख सकते हैं, इसमें लौह तत्व सबसे अधिक देखने को मिलता है। जब भी क्या होती है एनीमिया क्या कुछ प्रॉब्लम देखने को मिलता है तो डॉक्टर हमें क्या करते हैं, इसी को खाने का सलाह देते हैं। तो ये हो गया आपका गुड़, ये आंवला और ये हो गया आपका पालक। अगला क्वेश्चन देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, मीरा और दिव्या। अब यहाँ पर बात हो रही है किसी व्यक्ति की, ठीक है। ये रही आपकी मीरा और दिव्या। मान लेते हैं ये क्या है, हम थोड़ा सा इमेज के थ्रू समझेंगे। ये हमारी मीरा रही, इसका नाम भी हम रख देते हैं मीरा, और यहाँ पर है हमारी दिव्या, ठीक। ये हमारी दिव्या हो गई। अब दोनों की बात कर रहे हैं, बोल रहे हैं कि मीरा और दिव्या छोटी लड़कियां हैं। मीरा समोसे, कटलेट और डबल रोटी खाना पसंद करती है। मीटा, मीरा क्या खाना पसंद करती है? मीरा समोसे और क्या खाती है? कटलेट, कटलेट और खाती है डबल रोटी, डबल रोटी खाती है। अब बात करें हम समोसे, कटलेट और डबल रोटी, तो देखिए समोसा तेल से तला होता है, कटलेट भी तेल से तला होता है, डबल रोटी में भी क्या होता है आपका कार्बोहाइड्रेट देखने को अधिक मिलता है, और आपका समोसा हो गया, कटलेट हो गया, तो इसमें वसा की मात्रा अधिक है। तो ऑल ओवर जो हमारी मीरा है वो क्या कर रही है, कटलेट, समोसा और डबल रोटी खा रही है। मतलब वो किसका ज्यादा ग्रहण कर रही है, एक तो वसा का और एक तो क्या हो गया आपका कार्बोहाइड्रेट का हो गया। अब बात करते हैं हम किसकी, दिव्या की। अब हम दिव्या की बात करते हैं। दिव्या करती है, क्या करती है, ऐसा भोजन पसंद करती है जिसमें लौह तत्व की कमी है। क्या है इसमें, लौह तत्व की कमी है। मीरा और दिव्या को निम्नलिखित बीमारियों में से कौन सी बीमारी हो सकती है? देखिए संतुलित आहार इसलिए होना बहुत जरूरी है। अभी लोग बिना आ, क्या कर रहे हैं, कुछ भी खा रहे हैं, तो मीरा खा ली आपका वसा और कार्बोहाइड्रेट वाला ज्यादा, तो मीरा को क्या होने की ज्यादा संभावना है, तो मीरा को ज्यादा संभावना है क्या, मोटापा होने का, ठीक है। तो मोटापा तो यहाँ पर सही है। अगर आपकी जो दिव्या है, ये हमारी कौन है? दिव्या है। अगर दिव्या नहीं खाती है खाना, अगर वो लौह तत्व नहीं खाती है, लौह तत्व की अगर उसमें कमी है, तो उसको कौन सा बीमारी होगा? तो उसको होगा एनीमिया। क्या होगा? एनीमिया। ठीक है, एनीमिया से वो क्या होगी? ग्रसित होगी। तो यहाँ पर मोटापा तो फर्स्ट ऑप्शन में ठीक लिखा है, लेकिन यहाँ पर स्कर्वी लिखा है, तो ये क्या हो गया? गलत हो गया। तो ये ऑप्शन भी हमारा क्या हो गया? फर्स्ट ऑप्शन हमारा गलत हो गया। अब फिर से देखेंगे, अब वसा के कारण और कार्बोहाइड्रेट के कारण इसको क्या होगा? मीरा को मोटापा अधिक होगा, तो यहाँ पर फर्स्ट में स्कर्वी लिखा है, इसलिए ये ऑप्शन भी गलत। आगे बढ़ेंगे, एनीमिया नहीं, मीरा को एनीमिया नहीं बल्कि क्या हो रहा है? मोटापा हो रहा है। और यहाँ पास क्या लिखा है? मोटापा, तो ये तो बिल्कुल सही है, और एनीमिया ये भी सही है। तो दिव्या जो है उसको क्या हो रहा है? एनीमिया हो रहा है, और मीरा जो है उसको क्या हो रहा है? मोटापा। तो आंसर आपका क्या सही हो गया? आंसर आपका हो गया डी। ठीक है, तो ऐसे ही आप लोगों को आंसर टिक करना है। तो मीरा को होगा मोटापा और दिव्या को होगा एनीमिया। तो ऐसे ही आपके सवाल बनेंगे, ये सभी CTET में पूछे गए सवाल हैं। चलिए अगला सवाल है, विटामिन ऐसे पदार्थ हैं जो हीनताजन्य रोगों से बचाव के लिए थोड़ी मात्रा में आवश्यक है, हमारी उपापचय दर बढ़ाकर भार में कमी लाते हैं। ये पॉइंट्स तो हमने देखा ही नहीं है, ऐसा कुछ है ही नहीं। स्वस्थ रहने के लिए दवाई के रूप में लिए जाते हैं, तो हम सीधा दवाई ले लें, रूप में लेने की जरूरत नहीं है। पेशियों के विकास करके हमें ताकतवर बनाने में नहीं। अगर यहाँ पर जो अपनी अपनी जगह सभी थोड़ी थोड़ी मात्रा में सही है, लेकिन हमें थोड़ी थोड़ी मात्रा वाला आंसर नहीं लेना है, हमें एग्जैक्ट आंसर लेना है। तो आपका जो आंसर होगा वो क्या होगा? ऑप्शन ए होगा, हीनताजन्य रोगों से बचाव के लिए थोड़ी मात्रा में क्या है ये आवश्यक है। क्लियर हुआ? अब हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। चलिए यहाँ पर सोल्यूशन भी दिया हुआ है विटामिन्स। विटामिन्स की हम बात करें तो ये सच है, हमने पिछली कक्षा में पढ़ा था कि विटामिन क्या है, अल्प मात्रा में। आप लोग माइक्रो पोषक तत्व देखें और मैक्रो, है ना, तो ये क्या है हमारा अल्प मात्रा में लिए जाने वाला पोषक तत्व है। तो ये विटामिन्स को हम क्या करते हैं, कम मात्रा में लेते हैं, या कह सकते हैं हम लोग अल्प मात्रा में। ठीक है, तो ये अल्प मात्रा में लिए जाने वाला पोषक तत्व है जिनकी सभी जीवों को अल्प मात्रा में आवश्यकता होती है। ये क्या है आपका विटामिन, विटामिन है। ठीक है, विटामिन्स में हमने देखा था कि तेरह प्रकार के हमने विटामिन्स को समझा था, वसा में घुलनशील विटामिन, जल में घुलनशील विटामिन, जो भी पिछला कक्षा नहीं देखे एक बार देख लेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित समूहों में से उस समूह को चुनिए जिसमें खाना पकाने के तरीके दिए गए हैं। तो हमने पढ़ा था, तो यहाँ पर उबाल कर तो सही है, तल कर भी सही है, भून कर भी सही है, तो ये ऑप्शन तो सही दिख रहा है हमें। सेक कर भी आपका सही है, ठीक है, उबाल कर भी सही है। क्या बेल कर खाने पकाने की कोई विधियां है? नहीं, बेल कर ऐसी कोई विधि नहीं है, तो ये तो गलत हो गया। ठीक, तल कर ये भी सही है, भिगो कर ऐसी कोई विधि नहीं है, ये भी सही है। तो ये ऑप्शन भी हमारा क्या हो गया, गलत हो गया, ये भी गलत, एक गलत मतलब सब गलत। सेक कर सही है, गूंथ कर जैसी कोई चीजें नहीं होती, भून कर सही है, तो ये ऑप्शन भी हमारा गलत हो गया। आंसर क्या हो जाएगा हमारा, उबाल कर, तल कर और भून कर। अगला क्वेश्चन है, कोई डॉक्टर एक मरीज को खाने के लिए कुछ दवाइयां लिखता है, ठीक है, मान लेते हैं ये हमारे डॉक्टर साहब हैं, ठीक है, जो क्या कर रहे हैं, इलाज करेंगे, और ये कोई मरीज है जो बीमार है, ठीक है, ये बीमार है, तो डॉक्टर साहब क्या कर रहे हैं, इनके लिए कुछ दवाइयां लिखते हैं और साथ में क्या बोलते हैं, गुड़, आंवला और हरी पत्तेदार सब्जियां अवश्य खाने के लिए बोलते हैं। मतलब ये व्यक्ति को क्या है, लौह तत्व की कमी है, और हमने देखा था कि लौह तत्व की कमी से कौन सी बीमारी होती है, तो एनीमिया की बीमारी होती है। तो इसका मतलब क्या है, सुझाव देते हैं यह मरीज किस रोग से पीड़ित होना चाहिए, तो ये आंसर आपका लिखा है एनीमिया। तो आंसर क्या हो गया, एनीमिया। तो आप लोगों को ऐसे ही सॉल्व करना है। बुखार नहीं होगा, मलेरिया तो मच्छर के काटने से होता है, मियादी बुखार भी नहीं होता है, ठीक है, बुखार गलत, मलेरिया गलत और आपका मियादी बुखार भी गलत, ठीक है। तो ये भी हमारे एक प्रकार की बीमारियों के क्या है, प्रकार है। तो ये तो आपका गलत हो गया। आंसर क्या हो जाएगा आपका, एनीमिया। याद रखिएगा एनीमिया मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अक्सर महिलाओं में एनीमिया की जो बीमारी होती है देखने को मिलता है, क्योंकि महिलाओं को खून की कमी अत्यधिक होती है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा एनीमिया। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, गुड़, आंवला, हरेदार पत्ती सब्जियां। अगर हम एनीमिया की बात करें तो इस पर हम पढ़ते हैं अक्सर, आप एक किशोरावस्था जब पढ़ेंगे सीडीपी में तो आप उसमें पाएंगे कि हम देखते हैं कि जब महिलाओं को उसी अवस्था में क्या होता है, जब महिला उत्तर बाल्यावस्था से प्रवेश करते हुए किशोरावस्था में आती है तो उसे पीरियड्स जैसी चीज़ें शुरू हो जाती है, जो अपने आप में नेचुरल है, जो बहुत अच्छी चीज़ है, होना ही चाहिए। अगर नहीं होगा तो उससे कई सारी समस्याओं का महिलाओं को सामना करना पड़ सकता है। तो पीरियड्स कभी-कभी को क्या होता है, एक निश्चित मात्रा में ना होकर क्या होता है, अनबैलेंस्ड हो जाता है, ठीक है। तो ये बैलेंस ना होने के कारण क्या होती है, चीज़ें बहुत बिगड़ने लगती है, जिसके कारण खून की कमी होने लगती है। तो इसी कारण महिलाओं में एनीमिया की जो बीमारी है वो सबसे ज़्यादा देखी जाती है। तो यही कारण है, याद रखिएगा, महिलाओं महिलाओं को ये सबसे ज़्यादा होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, आज हम मिर्ची के बिना भोजन की कल्पना नहीं कर सकते, इसे व्यापारी हमारे आ, हमारे देश में लाए थे। तो ये कहाँ से आया है, ये जब हम लोग पढ़ रहे थे पिछली कक्षा में ही हमने पढ़ा है कि जितने भी आपके खाद्य पदार्थ है वो किस किस देश से लाया गया है, कहाँ से लाया गया है। तो हमने देखा था कि कहाँ से लाया गया था, तो दक्षिण अमेरिका से लाया गया था, ठीक है, दक्षिण अमेरिका से इसको लाया गया था। क्या मैं आंसर सही बोल रही हूँ? ये आंसर आप लोगों को बताना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है, जरूरी नहीं है, हो सकता है मैं आप लोगों का क्रॉस चेक कर रही हूँ। तो क्या इसका आंसर दक्षिण अमेरिका होगा? ये आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है, क्योंकि पिछली कक्षा में आपको बताई हूँ कि मिर्च कहाँ से लाया गया है।
चलिए ये मैप भी है आपका, पूरा पूरा हिंट मिल रहा है आप लोगों को, आप लोग आंसर बता सकते हैं। बेरी बेरी नामक रोग विषमता निम्न में से किस विटामिन की कमी से होता है? तो याद रखिएगा अगर हम बेरी बेरी रोग की बात करें तो ये विटामिन वन की कमी से होता है। और हमने देखा था पिछली ही कक्षा में कि विटामिन बी वन की कमी होने से बेरी बेरी रोग हो सकता है, जो अपने आप में बहुत खतरनाक बीमारी है। हमने ये भी देखा था कि ये बीमारी कितने प्रकार का होता है, दो प्रकार का होता है, एक सूखा बेरी बेरी रोग और एक गीला बेरी बेरी रोग। चलिए एक बार इमेज के थ्रू समझेंगे हम लोग बेरी बेरी रोग। ये क्या है आपका बेरी बेरी रोग है। बेरी बेरी रोग विटामिन बी वन की कमी से होने वाला बीमारी है, जिसे थायमिन की भी कमी कहा जाता है। याद रखिएगा, पूछा जाएगा बेरी बेरी रोग किसकी कमी से होता है, तो बी वन बी ट्वेल्व ये सब ना दे के क्या पूछ दे, थायमिन पूछ दे या कुछ और दे दे, तो याद रखिएगा इसका आंसर थायमिन भी होगा। तो थायमिन की कमी से होता है ये रोग। दो प्रकार के होते हैं, एक गीली बेरी बेरी रोग और एक सूखी बेरी बेरी रोग। ये हम अभी जस्ट देखे हैं, ठीक है। गीली बेरी बेरी रोग की हम बात करें, ध्यान दीजिएगा क्या होता है गीली बेरी बेरी रोग और सूखी बेरी बेरी रोग, क्योंकि हमेशा बेरी बेरी रोग से सवाल देखने को मिलते हैं। और दो हज़ार बीस में ही आपका ये सवाल पूछा था, डायरेक्ट पूछ लिया था बेरी बेरी रोग किसकी कमी के कारण होता है। अब क्या कर रहा है एग्जामिनर, थोड़ा सा क्वेश्चन को ब्रॉड करेगा। अब कैसे पूछेगा आपसे, अब ये पूछेगा कि गीली बेरी बेरी रोग की विशेषता बताइए या सूखी बेरी बेरी रोग। तो याद रखिएगा अगर हम गीली बेरी बेरी रोग की बात करें तो ये क्या करेगा, आपके हृदय और संचार प्रणाली को प्रभावित करेगा, ठीक है। साथ ही चरम मामलों में गीली गीली जो बेरी बेरी रोग है वो दिल की विफलता का कारण बन सकता है। ये बहुत कम होने की संभावना होती है, पर अगर हो जाता है तो जान का खतरा भी बन जाता है। सूखी बेरी बेरी रोग नसों को नुकसान पहुंचाती है और इससे मांसपेशियों की ताकत कम हो सकती है और अंत में मांसपेशी क्या हो सकते हैं, पश्चाघात हो सकते हैं। अगर इसका इलाज ना किया जाए तो बेरी बेरी रोग जानलेवा हो सकता है। ऑल ओवर हमें ये समझना है कि आपका जो सूखा बेरी बेरी रोग है और गीला बेरी बेरी रोग है वो मुख्य रूप से किसके किसमें प्रभावित होता है, तो याद रखिएगा जो गीला बेरी रोग, रोग होगा वो हृदय और संचार प्रणाली को प्रभावित करेगा, जबकि सूखी जो बेरी बेरी रोग होगी वो आपकी नसों को प्रभावित करेगी। ठीक, आगे बढ़ते हैं। भोजन विषय पढ़ाते हुए सुनीता, अब क्या है आपकी एक टीचर है सुनीता, ये सुनीता मैम है, ये क्या करती है, किसी बच्चे को पर्यावरण पढ़ा रही है और पर्यावरण का जो विषय है वो क्या है, भोजन है। तो पर्यावरण अध्यापिका की निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति छात्रों में अन्वेषण प्रवृत्ति को बढ़ावा देगी? अन्वेषण मतलब होता है डिस्कवर, खोज, मतलब बच्चा कैसे खोजी प्रवृत्ति का बनेगा, ठीक है। तो इसमें से कौन सी विधि सबसे बेस्ट रहेगी? सबसे पहला है छात्रों के परिवार व समुदाय के सदस्यों से भोजन की विविधता की पसंद नापसंद पर चर्चा करने के लिए प्रेरित करना, एकदम पॉजिटिव आंसर है यहाँ पास। भोजन के विभिन्न स्रोतों के चित्र दिखाना, क्या चित्र दिखाने से बच्चा डिस्कवर टाइप से बनेगा क्या, खोज प्रवृत्ति, खोजी प्रवृत्ति का बनेगा क्या? नहीं।
अच्छा स्वास्थ्य बनाए रखने के लिए छात्र क्या खाएं, इसके लिए अनुदेशन। हम तो हमेशा ज्ञान देते रहते हैं ना कि आप ये खाओ वो खाओ, कहाँ सुनते हो आप लोग, तो ऐसा नहीं होता है। हमें वैसा आप एज अ टीचर बनने जा रहे हैं तो आपको बच्चे के साथ ना बच्चों के हिसाब से काम लेना होगा। आपको बच्चों को अनुदेशन या कुछ ऐसा आप उपदेश देने से कुछ नहीं होगा। आप बच्चों के माइंड में ऐसा कुछ क्रिएट करिए, आप बच्चों को कुछ ऐसी गतिविधि कराइए जिससे बच्चा खुद उसके प्रति क्या हो, जिज्ञासु हो, जागरूक हो। छात्रों को विभिन्न क्षेत्रों के भोजन पदार्थों के चित्रों का संग्रह, चित्रों का संग्रह करने से कुछ नहीं होगा। तो यहाँ पर छात्रों के परिवार व समुदाय के सदस्यों से भोजन की विविधता की पसंद नापसंद पर चर्चा करने के लिए प्रेरित करना, ये आंसर आपका क्या है, पॉजिटिव है। अब आप लोगों के लिए होमवर्क है, चलिए ये मैं अभी आंसर आप लोगों को होमवर्क के लिए दे देती हूँ। ये चार ऑप्शन है, इसमें से मैंने आपको ये भी बताया कि सबसे पॉजिटिव आंसर कौन सा है। अब आप लोगों को इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। बहुत कॉमन क्वेश्चन है, ये पूछा गया सवाल है प्रीवियस ईयर का, इसलिए आंसर आपको बताना है। चलिए अगला जो हमारा टॉपिक है वो पाचन तंत्र है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आप भोजन पढ़ रहे हैं तो आपको पाचन तंत्र को भी समझना अत्यंत आवश्यक है, तभी तो आप समझेंगे कि आप भोजन का जो पाचन क्रिया है वो किन किन विधियों से होकर होता है। ऐसे तो नहीं होता कि भोजन सीधा पच जाता है, वो भोजन हमारे कई उसमें से होकर गुजरता है, कई रास्ते या कह सकते हैं कई हिस्सों से होकर गुजरता है। हमारा जो मुख गुहा से जो हमारा प्रारंभ होता है और उसके बाद जो हम लोग भोजन को मल के रूप में बाहर करते हैं तो वो उसकी एक क्या होती है, विधि होती है। तो इन्हीं सबको हम क्या करेंगे, एक अगली कक्षा में पढ़ेंगे। आज के लिए इतना ही। आंसर कमेंट बॉक्स में बढ़ाते रहें और साथ में पढ़ते रहें। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।